अरियोम नमस्कार अरियोम नमस्कार अनी बुद्ध भगवान भनेर जुन बउध संप्रदायली आपनो अविष्च देवता भगवान को उपाशना गर्दशन तेशे गरी आरहत भनेर जुन जैन शंप्रदायका सज्जन हरूली आरहत को उपाशना गर्दशन सोयमनो बिदधातु बान्चित फलं त्रेलोक के नाथो हरी ही सकल संसार का आनेक रूप मा अवत्तरित हुनु भैका भगवान स्री हरीले तमें हमी सबैको मनोकामना पूरा गरून सबैं हमी सबैको कल्यान गरून यही मंगल मैं प्रार्थनाक का साथे आदर्णिय दर्शक ब्रिंद ओयस नेपाल को यो फेस्बुक पेज मा प्रसारण भैर्य हेको सत्चन को कारिक्रम आपनाई आपनाई इनर लाइफ आंतरिक जीवन नाई जानने बुझाउनने अनुभव गरने कारिक्रम सत्चन मैं आवरलाई मा आचार्य चुळा मने हर्दिक स्वागत गर्दाचू आउनोस अब कारिक्रम सुरू गरूँ आमी स्रिभत भगबत गीता माती विचार गरी रहेका छौँ शर्बो पनीशदो गाबो दोगधा गोपाल नन्दा नहां पार्थो बत्च सुधिर भोगता दोगधाम गीता अमरित अमहत श्रिमत भगबत गीता जो आफ़ई मां अमरित हो अर्थात तप हमिले अमरता तिने तो दिव्य विद्या हो उपनीशद हरुमा जीवात्मा को प्रार्थना का रूपमा हमिले यो बाक्य धेरे जनाले सुनी रहेका छौँ असतो मा सद गमय तमसो मा जोतिर गमय मृत्योर मा अमृतम गमय मृत्य तिरह होईना अमरता तिरलाई जानोश भनेर जुन जीवात्मा को प्रार्थना हमि बेद मा पाउँश हों अनि तेसे गरी असतो मा सद गमय असत सामग्री तिरह नास वान बस्तु तिरह होईना हमिले सत बस्तु कईले पने नास नहुने बस्तु प्रती तेदा तिरह लई जानोश भनेर हमिले जीवात्म को प्रार्थना बेदादी अनेकन सास्त्र हर्मा पाउँचों तमसों मा जोतिर गमे अध्यारुतिर होई न हमिले उज्यालुतिर लईजनोस भगवान भनेर हमिले प्रार्थना गरेको पाउँचों यू तपे हम्रू प्रार्थना तपे हमीले रामररी आपने अंतस्तलमा भित्र पट्टी आपईले आपईले अनुभब गरे रहा भित्रको मौ लाई जाने रहा भित्रको मौ लाई देखे रहा भित्रको मौ तिसको भाव तिसको भाशा तिसका इच्छा लाई जाने रहा હેર્યુ ભણી ઇસલે સદા સદા થપંએ હમી ઉજ્યાલુતીર જાન પ્રયતન ગરીરીકા છોં હંઁ હંય આમી यो घड़़ीत होना सकता ही नौ यो प्रती फलित होना सकता ही नौ यो व्यवाहर मा ख्रियानबीत हुना सकता ही नौ यो व्यवाहर मा आवोश क्रियानवित होश रर सार्थक आमरो इच्छा सार्थक बनोश अर्थात यो फलित होश भन्नका लागी हमिली अनिकन सत्य सास्त्र को स्वाध्याय नित्य निरंतर अति आवश्यक सामग्री हुन्ना आउँश यो उपाय हमिले गरिनो वने फरी हमिले इत्यो मौका मिल्दे हैनो दहरो बाट उज्यालो तिर जाने मौका न मिल्ला असत बाट सत भस्तु तिर जाने मौका मिल्दे नो तिसे गरी हामी भित्रको आत्म तत्तोल जान्ने मो कामिल दैवित्र बाट्ट आत्म बल संपन्न होना सकते यि डिली जीवनमा अभीष्ट जो सुख सांती हो तसलै प्रापत गरना सकते यि अनिक तराका घर चन, दुआर चन, मकान चन, इस्टमित्र चन, सा थी वाई種, अगार जानेर आणर भुजेर हमिले वैस नेपाल यह पेसवुक पेश बाट आए तरक को सहयूग का लागी पन्रकौल अथवा यां हरुलाई सत्सास्त्र को स्वाध्यायम किंचित सहयोग गर्ना का निमित्त भनू अथवा जिवनू हमी स्रीमत भगवत गीता मा विचार गरिये का छों। श्रीमत भगवत गीता को दोस्रो अध्यायमा जहां अर्जुन ले आफंत हर ले मारेर यो राज्य प्राप्त गर्नू भन्दात भिक्षा मागेर खानू ठीक्षा मलर्दीन भनेर आपनो स्वधर्मा बाट भागदेई छों। तेस्ता अर्जुन ले समझाओ दे भगवान सरक्रिष्ण बन्दे हुनुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ अर्जुन को द्रिष्टी आत्म तत्व माती चा, अर्जुन को द्रिष्टी यो नास्वान शरीर माती चा आधनिय दर्शक ब्रिंद, शरीर एस्तो वस्तु हो जो प्रतिपल परिवर्तन भई रहान चा यो प्रतिक्षन परिवर्तन भई रहने शरीर लाई यो परिवर्तन रोकन खोजनू आपईमा मूर्खथा मात्र होना साक्षा यो रोकिदाई न कई लेग श्यान बच्चा थियो युबात तन्यरी भो केई समय पछी बूडो हुँचा अज एकचेन पछी फेरी मर चा यो परि वाइ रोकन सकताई। शरीर को परिवर्तन अपरिवर्तनी यकुरा हो तिर शरीर जुन बच्चा ये ताउत कंझ आधार मा परिवर्तन भई रेकुचे त्यो haven आत्मा प्रत्व जुन बालक अवस्तामा पनी यथा भत बनी रहन चो युबा अबस्ता अत्वा ब्रिद्धा अवस्तामा पनी यथा भत बनी रहन चो योड़ा चक्का चापैं हमीले गोरु गाडा कत्तिको ख्याल गरेका चमुराम्रारी ध्यान ध्यर हेरें बनी योड़ा गोरु गाडा जसको चक्का घुमी रहन चो या निरे हेरनू पनी कुराके चा बनी यो आत्मार शरीर लाई बुजन बोजाऊन इसता प्रकार का उदाहरन हरू बढ़ी उपवयुकत हुने भावनाले अरूपने हमरा पिता पूर्खा अनिकन आचार्य हरूले इसको प्रयोग गर्ने भावनाले मपनिया हरू समक्से इस प्रकार को उदाहरन दिने रहसलाई इसपस्ट पाने प्रयास गर दैचु योड़ा चक्का हुन्चा गोलो अनि गाडा जती-जती हिनी रहन्चा तेई चक्का का बलमा हिनी रहन्चा अनि त Oreo गहमी रहन्चा माथगो तला आउंचा तला को माथि जतांच तला म emer तर यह सपपई चक्का लाई गोमना मदात पूर्यावनी तियां यवटा धुर किल्ली हुन्चा यवटा कीलो twentyos तो लाई आपनो एक्सल देखी बाईर फुत के रा भागन देदाई नौँ तो किल्ली आपहेमा चल दाई नौँ स्थिर रहान छा तो किल्ली नहुने हो भनी तो चक्का एसे गरी नियमित रूपमा चली रहान शाकताई नौँ ठीक यहाँ पने हमिले आत्मा र शरीर को संबंध मा एसे रूपमा भुज न सके मा ठीक ठीक भुजीन छा अल्ली बड़ी भुज न सके छा यो किल्ली जो चल्लै चल्लै नौँ तरा जसका आधार मा जसका बल मा पूरा चक्का चली रहान चा घुमी रहान चा आत्मा यो किल्ली हो अनि चक्का मानव शरीर हो तो किल्ली बिल्कुल चल्लै तरा तेसे का आधार मा चक्का चली रहान चा ताला माथी ताला माथी ताला माथी ताला माथी अनेक तरा का सुख दुखा अनेक तरा का तातु चीशो अनेक तरा को जीवन मा ओराली उकाली सबै बैहर दै, जीवन अगारी बढ़िर हन्छा. कई किल्लीलाई ध्यान दिनू परने विषै चा, यो आत्म तत्तो लाई चीन नू परने समग्री हो। फ़े इसे और हमे gay दामली जीवनमा ना जानी नह को समाग्री जानन सकिया न भने, भूझनू पर्दा चा. हम्रा संपूर्ण पिता पूर्खा हरू, हम्रा रिशी महर्शी हरू, बेदादी हम्रा सकल सास्त्र हरू हमिला यही आत्म तत्तो को प्रकासन द्वारा आफएले आफएले जाने रह अप्प दीपो भव इत्यादी बुद्ध का बाक्य हरूले पनी हमीले आफेले आफेले जान्न प्रेरित गरी रहेका छन। तसर्था हमीले आफेले आफेले जान्न सकून जीवन लाई सार्थक बनावन सकूं और आत्मा को अभिष्ट जुन प्रकार को सुख सांती हमीले खोजी रहेका छों तेस्ते प्राप्त गर्न सकूं ये ने जीवन को स आर्थक गती हो यही विशेवस्तु लाई भगवान सिर्क्रिष्णा ले अर्जुन लाई सामझाओ दे हुनुँचा रबंदे हुनचा ये अर्जुन तीमिले जहां नजर लगाउनुपर त्यहां नजर लगाई नौ यो सारा जीवन को आधार रूप आतमा जो हामरो प्रबिक रूप हो त्यस्मा ध्यान देऊ तो कईले पनी मरदईना तो कईले जन्मीनी नेही होई ना तेही भार कईले पनी मरदईना त्यो अजनमा हो सास्वत शनातन हो उसले आपना इच्छा ले उसका खटन ले ये सारा शरीर बंच बिग्रन छा हामरो असली रूप तेही हो यो जो शरीर चा शरीर को मात्र विषय मा ध्यान गर्यों भनेता यो प्रतिपल परिवर्तन सील चा जो आपनी मा कुने पनी अवस्था मा इसको परिवर्तन ले रोक न सके दैना रा अन्ता तह यो मृत्यू नहीं इसको निश्चित बिंदू हो शरीर जन्मधा का वकतमा थापै… हमी कसे लिपनी यो गাरंटी दिना सकते है नो यो थूलू हो ठुलो मांचे बनचा की बनदाई न, कोई गारंटी होदाई न, पड़ी लेखी विद्वान होँचा की होदाई न, कोई गारंटी होदाई न, खुब रामरो काम गरेर, पईशा कमार बड़ा धनवान होँचा की होदाई न, कोई गारंटी होदाई न, अनि युबा बस्ता पोगेर, बिवाहा गरेर, घर ग्रियस्ती, बाल बच्चा, छोरा नाती सबै कुरा अनेक बंश बिस्तार गर छा की गर दाई नूँच्छा की गर दाई न। यहां कुने बनी विषय को कोई गारंटी चाई न। तरड़ शिर्फ यहँटा कुरा गारंटी चा। एक मात्र गारेंटेड कुरा हो, तपने हमी एक दिन मार्षों पक्का, यही मात्र गारेंटी कुबी साय हो, जो पक्का मार्ष, अभितेले मार्ष वनेरे पीरमान लाइचा अर्जुन, ते वहर भागमान बांदे उनुचे अर्जुन, जो निस्चिद रूप मार्ने वाला चा तेसलाई मर्णने विशेलाई लियरे किने पीरमान चो, पीर नामान, हेर नुपर्ने ध्यांदी नुपर्ने विशेत, जो मर्ण धर्मा, सरीर को पचाड़ी पटी जुन, कैले नमर्ने अजर अमर साश्वत सनातन, आतमाच जो तपैं हमी सबेको बास्तविको रूप हो, ते को ते कुले प्रकारको ना जन्मत खुख हुन चा, ना मर्ड दुख लुख लुख लुख, ना किई पाउंत शुख लुख, ना किई गुम्द दुख लुख, सबै Baş सबय अवस्था में तिमी समान रहां , शव, नै सबय प्रकारको सुख दुख बाटा अव विचलित हुन अवस्थाने आनंद हो। त्यों आनंद प्राप्त गर्नका निमित्त थिमी प्रयत्नगर भनेर भगवान स्रीक्रिष्ण ले अर्जुनले स्रामझाउंदे बंदे हुनुँँछ। हामी दोस्त्र वद्ध्या को तेरहु चौधों स्लोक मा विचारगर रेका छाउं। देहि नोस्मिन यथा देहि कौमारम यववनम जरा तथा देहां तर प्राप्तिर धीरस्तत्र नमुहति। यव शरीर तो प्रतिपल परिवर्थन सील चाई। शरीर को परिवर्तन लाई रोकने अखमा अ सरीर ने मोरोष भनने एस प्रकार को बालक बुद्धी ले दो रहाए कुरा न गारख। इस भित्रको जो आतमतत्त पमध्य का चांट उसंद बति आप को शरीर मा प्रवेश गरने जो आत्म तत्तो हो तेस लाई ची न जाना तेस लाई ते ने हमरो आंथर एक जीवन हो बनने बुझे रहा तेस मा आधारेत भये रहा शकल अभ्या बहार हरु गरा अनिती मिलाई यहां कुने लण अत्वा कसे लाई मार न परदा खेरी कुने डर इस प्रकार को भय हुँदाई न इस प्रकार को माया मोह हुँदाई न वने र भगवान शर क्रिष्ण ले अर्जुन ले शामजाऊंदे हुँँँँँच अधर्णिय दर्शर गृंदे यहां कई तरा का प्रस्ता जो स्वाभाविक रुपमा उठ न बनी सक्षम हामी अहि अनुषास्ता ले शिखायके उठा धर्म हो, अनुषासन हो, तरह ठीक त्यसका बिपरीत भगवान स्रकिष्ण ले मर्न मार्न अर्जुन लाई उठाउंदे उक्षाउंदे हुँँँँँँच अ ले अर्जुन ले प्रेरीत गरिदा नुभैको छा, यो क्यो हो ? आपहिमा योपन येवटा अत्यनते जटिल प्रस्ण का रूपम यहां उपस्तित भयको हामी सबै अनुभव गर्द छुम। तरह बस्तित हा भगवान स्रक्रिष्ण ले मर्न मार्न उक्सायको न भैर यहां बस्तित हा आत्म तत्व ले देखन जानन भुजन र मर्ने भन्ने कुरा कही कताई कुने पनी अवस्तामा छैना होदाईना भन्ने कुरा सुईकार्न र सास्वत सनातन सत्यलाई जानन प्रेरित ग अर्जुन ले अब महभारत को युध मांत जाती लाई पाने मार्शनन अब अर्जुन ले हिम्षा गरेकर होंचा कि होंदयानै conversation अर्जुन अब यоЃ शबय हिम्षा बात उत्पर्ण हुने पाप बात पापाक्रांत होंचा हं कि होंदयाई नै लेदी पाप लाक्ष बने तो यो पाप ले उनले नरक लई जाने छा जाने रा उनले सोची रहेका चान ठिकी सोची रहेका चान अपन तलाए मारे रा पाप लाक्ष नरक गईँचा दुख पाईँचा हमी युगर्न हुदईन वन्ने अर्जुन को भनाई आफईमा निती अनुशासर अनुरूप छा धर्मशास्त्र अनुरूप छा ठिक तेसको विपरित्म भागवांशर कृष्णा उस्टाई बन्दे युँ आफईमा परस्पर बिरोधी कुरा कता कता अर्जुन के कुरा ठीक हो भनने तामा हमी लाए लागता छा तरह भगवाल श्रक्रिष्णा का कुरा तामा हम्रों लेवल का कुरा होई नन। तमें हमी जुन तहमा विचार गरछाँ जुन तहमा हमरों बुद्धिली विचरन गरछाँ तो तह भनना धेरी माथी को तह को कुरा भगवांशर क्रिष्णा अर्जुन लाए समझाओ दे हुनों छों। ए अर्जुन, सामान्य अवस्था मा सामान्य अनुसासं का कुरा गरदा तो तिम्रा कुरा ठीकुन। तरह अवस्था तेदी मात्र होई ना, तो भनदा अज्या माति उठा। हामीले हिम्षागरदई चाही नू अरुलाई मारनू, अरुलाई दुख़ दिनू इसको नियत, इसको सभाब, संदऄ भरिया हिम्ष्टरक्च सभाब बने यो सभाब, हिम्ष्तरक सभाब आफ हिम्मा पाफ हो यो नराम्र कुरा हो तरह हमी ले मारे रो कोई मर्षा की मर्दई न? मर्णे बेला मा क्या चाहिं मर्षा तो आपे में छुट्टे कुरा हो जसलाई मारे पनी तेस भित्र को आत्म तत्तो कहले मर्दई न? जसलाई मारे पनी उसको शरीर मर्णे आजन वय भोली आपई पनी मारत तपांव ले न मारे पनी मारत यहां हिम्षा उने देखिदैना तरह हिम्षरक जो सवभाब नेचर हो तो आपेमा हमरे ही लागी घातक हो आपेमा योग कुरा नरहाँर हो तेसेले आमें भित्र हिम्स्रक स्वभाव को विकास नहुष यो हमीले बड़ापर ध्यान राखिर अनुपर ने विशय हो। आदनी अदर्शक ब्रिंद तेसेले हमीले भागवान स्रक्रिष्ण का विशय बस्तुलाई उपदेश लाई भुजन अत्यनताई साब्धानी पूर्वक भुजने चेश्टा गणू परछा। शामाने तो यह अर्जुन ले तिने भाब हरु लाई भनी रहे काचन। जो भाब तमे हमीले आजसंब जानेक बुजेक हमरा धर्मसास्त्र ले, हमरा कुल परमपरा ले, हमरो परिवार पारिवारिक संस्कार ले, और हमरो समाजिक सिक्षा ले शेकाय का कुराहरू ने आज यहां अर्जुन ले भनी रहे काचन। तर अत्यों सबय कुरालाई ब्यवास्ता गर दै भगवार स्रक्रिष्ण के नया नभीनतम कुराहरू पताई रहनु हैको छा, जस्मा अर्जुन को प्रभेश या पहुंच या एक्सिस भई रहे को छाई न। यानिरे तपे हमिले पने अलिकति प्रयत्न गर नहीं पर छा, आन्ने था यो विशे बस्तुलाई सजी ले भूज न सकी दै न। आगा निया दर्शक्वेंद तेसे ले भगवान स्रक्रिष्ण का विशेलाई अलि गहंता का साथ लिन जानु पर दचा। भगवान स्रक्रिष्ण वांदे हुनुँँचा मात्रास पर्शास्तु कवंते यह सीतोस्न सुख दुख दाहा आगमा पाई नुनित्यास्तामश्तितिक्षष्वभारत आओ। ए अर्जुन हैमिले प्रति दिन अनुभव गर्ने तातो चीशो जाडो गर्मी अनेक तरह का जेजती पनी यहां सुख दिने या दुख दिने भाव हरुचंती सबैलाई राम्रारी अनुभव गर्व। यह सबै सुख या दुख दिने कुड़ा आत्मा को तहमा हुदैनो यह केवल शरीर को तहमा मात्र हुणचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचं तातो चिशो बाट, सुख दुख बाट, अनिक तरा बाट उत्पन्य हुने भाव हरुलाई सहन सीक, हमरो नेपाली मा पनियोता आहां छा सुख भयो भनेर न मातिनू, दुख भयो भनेर न आतिनू यो यह भाव बाट, यह से उपदेश बाट उत्पन्य स्रिजित विशय हो, किना कि हमी जब आत्मा को तहमा सोच न पूक्षाँ तब त्यहां सरीर को लेवल वन्दा धेरी माति उठता चाँ सुख या दुख वन्दा धेरी माति जहां केवल आनन्द रहन चाँ त्यो आनन्द, जुन आनन्द केवल आत्मा को स्वाभापिक गुण हो सुख आनन्द होई ना, सुख दुख केवल अरको पाटो हो जहां सुख चा, तेहां दुख चा अइलि तपएलाए सुखक परि अनुभस बईरेगे कुछा वनी साम्जिनुस अब केचन पषी दुखा आउनी वाला चा अलिटावो अधाईल्हेद दुख केचन पषी केचन माईपषी त्यामाईलाए सुखा आउनी वाला छा, तो निश्चित हो, किने कि जहां सुख चा त्याहां दुख चा, जहां दुख चा त्याहां सुख चा, सुख रा दुख आप इमा योटे सिक्क्या का दुई पाटा हुन, तर आनंद भिन्दैं चीज हो, सुख दुख शरीर संग संबांदित धर्म हर हुन, तर आनंद भिशे हो, तेसे ले आदनी भगवद भक्त सर्जन ब्रिंद, हमी ले आत्म तत्त्व लाई हमरो शरीर बाट अलग या एर हेडने चिन्ने जानने मनन्द गरने प्रहत्न गरून, स्वामी विवेकानंद ले राज, योग, सिकाँधै गर्द भर्णी करनो उंत्यो, हमी ध्यान गर्ण बसुँँ, ध्यान गर्ण बसए के बेला अरू बैला मन बन्द पने धेरे विचार होरू , हम्रा मन मैं आउने गर्षन, ती सबै आउने जाने विचार हरला बेवास्ता गरूं और आपईले आपईलाई हेरी राखूं मा को हूं और आपईले की गरी रहे को छू ब्याना उठें और येशो येशो गरें उसो उसो गरें अब एक्सिन पसी एता जान चो उता जान चो अने आपईले हेरी रहने आपईलाई हेरी रहने आपईले अब्जर्वेशन यो शरीर जहां जहां जान चा जे जे गर चा जे जे बोल चा जे जे खान चा जे जे सुन चा शरीर लाई तटस्ता भायर आपईले शाक्षी भावले इसलाई हेरी राखने इस प्रकार को सतत अभ्यास गरी रहो भनी मो रहो शरीर को बीच मा एवटा भिन्यता अन्वग हो न थालचा। रहा शरीर मो है न मो शरीर है न इस प्रकार को बुद्धि को विकास हो न थालचा। रहा यही शरीर काहरेक गतिविदिलाई शाक्षिको रूपमा अप्जर्बेशन गरने परियवेक्षन गरने जो म ततो हो तेने आत्म ततो हो यसलाए हमिले सहजे जन बुझन सक्षों बने रहा स्वामी विवेकानन ले राज योग प्रसिक्षन का संदर्भमा सबेले सिकाऊने गरने होन थे। तप हमिले बनी यो अभ्यास गरने जाने मां सकेमां जिबन मां उतारना र यस बाट आत्म तत्त्त लाए अलग्यायरे हेरना अथवा भनू आत्म तत्त्त र शरीर को भेद जो हमिले अईले विर्शी रहेका चाऊं इसलाई इस प्रकार को अनुभब बाटा हमिले भूजन सक्षां। आधनिय भगबार भक्त दर्शक ब्रिंद यही कुराले भगबांचर क्रिश्नले अर्जुनलाई साम्जाउंते बंदे हुनुँँछा। मात्रास पर सास्त कौनते हम्रा अनिक तरह का इस्पर्ष आदी जो गुण हरुछन। तातो चीशो छामने इस्पर्ष हुने। अनि तेसे गरी राम्रो न राम्रो लागने। कान लाई पनी अथवा आखा लाई पनी अथवा मुख लाई पनी मिठो न मिठो। आदी इत्यादी जेजती पनी भाव हरुछन। इस सबई ले हमें भित्र सुख या दुख लाई पईदा गर्षन। इस सबई शरीर को धर्म हो शरीर को तहमा हुने प्रतिक्रिया हरु हुन। तर आतमा को तहमा हुने सारा प्रतिक्रिया यो वन्दा भेंदै छा। तसर्थ शरीर महुने प्रतिक्रिया वाट प्रभावित हुन हो दैना, शरीर बंचा विग्रण चा मर्चा इस वाट हमें प्रभावित हुन हो दैना, शरीर लाई, शरीर बनाउने जो आत्मतत्त हो जो हमरो सदाकाल जीवन हो, हमरो सास्वत जो जीवन हो, तो सास्वत जीवन आक्मा तत्वला हमिले चिननु परच, जननु परच, भुजनु परच तेस अनुशार हमिले व्यभाहार गरन जाननु परच आगमा पाइनो नित्यांच तामस्तितिक्षष्वभारत यो सुख दुख बनता आउनी जाने आउनी जाने भई रहांचे इसलाइ सहजे सहना सीका इस बाट बिचलित ना हो यो सहने कुरा हो बस इस बाट बिचलित भई को सौँदे न यांहीन ब्यAGटयं तीतिये पूरुशम पूरुश और सभ सम दुखशुखम ढीरं सोम्रित्द त्वाय कल्पते जुन विद्वान बो धिमान लाह्यो इस प्रकार का सरीर धर्म का प्रभाव ले प्रभाबित होदे नो सुख या दुख ले उ प्रभाबित होदे नो त्यो अम्रितत्य प्राप्त गर्दाच्छा उसले अमरता प्राप्त गर्दाच्छा उँ आत्मा को तहमा पुग्दाच्छा रहा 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 आत्मा को तहमा पु सत बस्तु छां, त्यों सधै भरी छां। रजो असत बस्तु छां, तेसको कहीं कते कुने प्रकार को सत्ता नहीं छाई नौ, कोई भाव छाई नौ, सत असत दुईटा बस्तु छां। नासतो बिद्धे ते भाव, आजको बैज्यानिक परिक्षन हरु बाट पनी यो पुष्टी बैस्या केको छां। कुने पनी असत बस्तु को भाव हुना साप्ता है नौ, आजको जो बस्तु संसार मा छंदई छाई न तेस्त्रे हमीले नया निर्माण गरना साप्ता है नौ। आज तक संसार मा जेजती पनी बैज्यानिक अभिस्कार या अनेक भावर एकाचन ती सबै सबै को बस्तु स्थिती क्यो पनी एता उता बाट सारा अनेक सामानहरु मिलायर जोर जामगर्दा बनना आयका ती यही भावेके बस्तु को नभीन रूप हो। रूप नयानया बनावन शकींचा आकार आकृती नयानया बनावन शकींचा चित्रहरु अनेक तरहका कोर्दै मेटाउंदै कोर्दै मेटाउंदै गर्न शकींचा तरह कुणे पनी हुदै नभाय को बस्तु बनावन शकी दैना। आज तक सम्चार भरी का सभई वैज्यानिक प्रयोग साला हरु सपय एक्ठमा जूटेर बल गरे पनी बन्दै नभने को चीज बनावन शकी दैना। ना सतो विद्यते भावो असत बस्तु को कही कते कुने प्रकार को भाव संभव हो दैना। ना भावो विद्यते सतह कुने पनी सत बस्तु को कही लिए फिर अभाव हो दैना। सत बस्तु को अभाव यानि रहमिले विचार गर्न परनी कुरा चा। सत अर्थात जो संदय भरी छा तेसको अभाव अर्थात नहूनू यो हूना सकताईग। जो संदय भरी छा तो संदय भरी छा जो सत्य हो जो संदय भरी छा जो सत्य होई ना तो हिंजपनी थिये ना आजपनी छाई ना भोली पनी रहदाई ना रजो नभयकु बस्तुपने भायजस्त भान भाई रहेको छा यही ने भ्रह्म हो यही ने मित्या हो आदरनी अदर्शक बिंद सै बर्श आगारी हमरो जीवन अत्वा हमरो शरीर थिये नौँ सै बर्श पसाड़ी पनी हमरो शरीर रहाने चाही नौँ प्रत्यों बन्दा अगारी अगारी नाप दई जोख दई हर दई गयों पनी हजारों लाखों करोडों अरबाउं वर्स पसाड़ी सम्मा यहा आगारी सम्मा हैरे पनी हामना फेर अरको सरीर को यले काहां पुन प्रकारको होनेग्छा हामिले केपनी भन न सकते नुम्, देखन अनुमान गण सकते नुम यो पईलिबनी कहीं कताई थिये ना पशिबनी कहीं कताई रहन्ना तर बीच मा एती वला भासित भई रहे कोचा जो प्रतित भई रहे कोचा जो बोली रहे कोचा अनेक तरका गटिविदी गरी रहे कोचा अनेक अनेक उपद्रो गरी रहे कोचा यो यही निमित्या हो बागवान शरक्रिष्ट भांदे हुनुँँच यो शरीर को जो निर्माण चा यो रूपाकृती चा यो बन चा बिग्रन चा यो त्यस्ते ही केई सामागरी लिब्बनी को चा तर यसलाई आधार दिने जो आत्म तत्त हो तो अभिनासी चा शास्वत चा शनातन चा र जसले शरीर को लेबल मा शरीर को तहमा उपलब धहुने अनिक तरह का सुख दुख लाई जान्यो बूज्यो अनि सुख दुख बाटा प्रभावित हुना छोड़ेो शामजीनिस्त्यो अमर बन्यो तो आत्मा को तहमा पूग यो र आत्मा जो आपहि मं सदा सर्वदा अजर अमर छोड़े इस प्रकार को अजर अमर साश्वत सनातन आत्मा को तहम पूगना साथ, तमय हमी, तेही नहीं हौँ, तोना हमी ले यवटा भ्रम के भाई रहेको चाँ, बनी आत्मा नहीं सरीर हो, शरीर नहीं आत्मा हो, इस प्रकार को भ्रम ले गरदा यो भान भाई रहेको चाँ, अधनिय पंद्रष्टा महर्शी हरुले, हामरा पिता पूर्खा हरुले, उबहयोर पिद्रिष्ट दुबए लाइ देखे का चन। अर्थात असत बस्तु को कहीं गते भाव या सत्ता चैन। राशत बस्तु को कहीं गते कुने प्रकार को अभाव चैन। यो कूरालाइथ तापए हमिले राम्रेदे भुजनू परचाँ शरीर पहली पणी थियेन पशी पणी हो दायन तेवर अयली पनी भहय जस्त भान-भहय को मात्र हो अयली पनी बस्तू तभाई चाई नू रा आत्मा अली बनी छा पईली बनी छा भविश्यमा पनी रही रहनी छा सदा सदा छा आत्मा सत बस्तु हो तेसे लिए इसको अभाव कईले बनी हो दाई नू रा शरीर असत बस्तु हो तेसे लिए इसको भाव सम्भव छाई दाऊ अनेक बैज्यानिक होरको अनेकन फरिक्षन होर बाट यही प्रमानित भाईशकेको चायो शरीर प्रतिपल परिवर्तन भाईराने बस्तु हो हम्रों शरीर ही जुन प्रकार को थियो त्यों प्रकार को आज चायी नौ हम्रों शरीर आज अजुन प्रकार को चत्यों भोली हो देई नौ। नदी माँ पानी आको आई गोको गई गर्या जस्तेई, कि शरीर माँ पनी छण, प्रतिक्षण, परिवर्तन भई रहेको छो। तसर्त यो परिवर्तन शील शरीर जो आफ़ेमा असत बस्तु हो इसको भाव, इसको चत्ता बनी रहन सकताई नौ। नदीला एक ठम्मा जमायर राखन सकी दाई नौ। भनी जें यो शरीर बनी एक ठम्मा एक रूप मा त्थिर रहन सकताई नौ। तेसले अर्जुन यो शरीर को बारेमा चिन्ता गर्न छोड़ा रा शरीर को भित्र पट्टी रहेको जो असली जीवन हो, असली अमर, अजर अमर, अजन्मा जो आत्म तक्तो हो, तेसले चीन जान रा ते अनुशार ब्यवाहर गर तिमी पार तरने छव। अर्था ते तिमी श्वयम पनि अजर अमर हो, अपहले अपहले शरीर संग जोड़ेर, शरीर बुद्धिले गर्दा, अपहले पनि मर्ने कुरावाटा डराई रहेका चाओ। जो आपहिमा विद्वान वो दिमान होड़े नस्वशने नगर्ने विशाय हो। तेसले उठा लड़ यां कहीं मर्ने मार्ने केई बनी चाहिए न। आदानिय अगर्शक ब्रिंद, ओयस्ट नेपाल को यो फेस्बुक फेज बाटा हमिले प्रसाण गरी रहेको, श्रेमत भगवत गीता संग संबन्दित ये विशैबस्तु हरू यां हरू लाई कस्तु लागी रहेको छो। आपना टिका टिपणी वाटा हमिलाई आपना प्रतिक्रिया हरू गरे रहे इसलाई अच्छ तपाई हरू के अनुकूल बनावन सहयोग गर्नु हला भन्ने हमिले आशा आपेक्षा राक्त चाहू रहे आगामी दिन मा इसलाई अजबडी व्यवस्तित बनाए रहे तपाई ह प्रसंद संग संबन्धित प्रस्ण हरू आनि धार्म संस्कृति संग संबन्धित प्रस्ण हरू तब हमरो जीवन ब्यबाहर मा अनुकूल होने उपयोगी होने अनिक तरह का प्रस्ण हरू को समाधान पने हमिले यहां प्रस्णोत्तर कारिक्रम संचालन गरे रहे यहां हरू ब्याख्यां विश्टेशर द्वारा तपैंको जीवन मा हुना आउने अनिक तरा का सुख सांती लाई विचार गरना का लागी तपैंको चीना कुंडली हेडने रते अनुशार तपैंको प्रश्ट का उत्तर हरु दिने पनी प्रयास हामीली गरने छाउं इस सबै सबै कारेक् काले अब हामी पनी बिदा मागनी समय भाईशे केको चा हमीलाई प्रतिक्रिया दिये र अज्याई ठीक दिशाती र ड्वर्याई रहनु हुने चबाने हामी आशागर्द चाहूं एति भन्दै आउनोस कारेक्रम को आंत्यमा प्रार्थना गरून ओम पूर्णमदा पूर्णमिदं पूर्णात पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमदाय पूर्णमिवाबसिच्यते ओम शांतिही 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 हरिही ओम्